दोस्तों, Asia cup 2023 के सुपर फोर में कल बांग्लादेश और श्रीलंका के बीच जबरदस्त मुकाबला खेला गया और इस मुकाबले में श्रीलंका ने बांग्लादेश को हराकर फाइनल में पहुँचने की राहें और भी आसान कर ली जबकि बांग्लादेश की राहें लगभग अब खत्म हो चुकी हैं फाइनल में पहुँचने की। तो ऐसे में इंडिया, पाकिस्तान समेत बाकी टीमों को फाइनल में पहुँचने का पूरा सिनेरियो क्या है, किस टीम के कितने चांसेस है और किस टीम को कितने अंक चाहिए, वहीं कौन सी वो टीम है जो Asia cup 2023 से बाहर हो चुकी है, मैं इस वीडियो में आपको सारी जानकारी जो है देने वाला हूं। तो दोस्तों, वीडियो रहने वाली है काफी ज्यादा इंपॉर्टेंट, वीडियो में अंत तक बने रहना और अगर आप इस चैनल पर नए हो तो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन दबा देना। वैसे दोस्तों, क्रिकेट से जुड़ी हर छोटी बड़ी नई अपडेट सबसे पहले पाने के लिए आप हमारा Telegram चैनल ज्वाइन कर सकते हैं, लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगी। तो आइए चलो जो है वीडियो स्टार्ट करते हैं।
दोस्तों
सबसे पहले हम बात करते हैं उस टीम की जो Asia cup 2023 के फाइनल से पहले एलिमिनेट हो चुकी है, जो कि है बांग्लादेश। बांग्लादेश को कल के मैच में श्रीलंका ने हराकर Asia cup 2023 से बाहर का रास्ता दिखा दिया, जहां इस टीम ने लगातार सुपर फोर में दो मैच हारा है। पहले मैच में पाकिस्तान के हाथों बांग्लादेश को हार मिली थी, जबकि दूसरे मैच में श्रीलंका ने बांग्लादेश को हराकर Asia cup 2023 से बाहर कर दिया और बांग्लादेश पहली ऐसी टीम बन चुकी है जो Asia cup 2023 से ऑफिशियली बाहर हो चुकी है। हालांकि अभी इस टीम को एक मैच और खेलना है और वो मैच जो रहने वाला है इंडिया के खिलाफ रहने वाला है। अगर उस मैच में बांग्लादेश जीत भी जाती है तो भी ये टीम फाइनल में पहुंच नहीं पाएगी और ये ऑफिशियली Asia cup 2023 से बाहर हो चुकी है। इस टीम के कोई भी रास्ते नहीं है Asia cup 2023 के फाइनल में पहुंचने के। और अब बात करते हैं हम श्रीलंका की, तो श्रीलंका ने एक मैच सुपर फोर का खेला और उस मैच में बांग्लादेश को हराकर फाइनल में पहुंचने के रास्ते बहुत ही आसान कर लिए। इस टीम को दो मैच और खेलने हैं, एक मैच पाकिस्तान के साथ टीम खेलेगी जबकि एक मैच इंडिया के साथ खेलने वाली है। और इन दोनों मैचों में से अगर एक भी मैच में इस टीम को जीत मिल जाती है तो इस टीम के पास चार अंक हो जाएंगे और चार अंकों के साथ ये टीम Asia cup 2023 के फाइनल में जगह बना सकती है। वैसे इस टीम के चांसेस लगभग 60% नजर आ रहे हैं फाइनल में पहुंचने के। वहीं अब बात करते हैं पाकिस्तान की, तो पाकिस्तान ने भी अब तक एक मैच खेला है और उस मैच में इस टीम ने जबरदस्त जीता है, जो कि बांग्लादेश को इस टीम ने हराया था। अभी दो मैच और खेले हैं, एक मैच इस टीम का इंडिया के साथ रहने वाला जो कि आज खेला जाएगा, जबकि दूसरा मैच जो है श्रीलंका के साथ रहने वाला। और इन दोनों मैचों में से एक मैच और पाकिस्तान टीम जीतती है तो इस टीम के पास जो है चार अंक हो जाएंगे और चार अंकों के साथ पाकिस्तान Asia cup 2023 के फाइनल में जगह बना सकती है। वैसे इस टीम के फाइनल में पहुंचने के चांसेस लगभग 70 से 80 परसेंट नजर आ रहे हैं। वहीं अब बात करते हैं इंडिया की, तो इंडिया ने अब तक सुपर फोर के एक भी मुकाबले नहीं खेले और इस टीम को टोटल तीन मैच खेले। पहला मैच जो आज पाकिस्तान के खिलाफ रहने वाला है, जबकि दूसरा मैच श्रीलंका के साथ और तीसरा मैच बांग्लादेश के साथ रहने वाला। और इन तीन मैचों में से इस टीम को दो मैच जीत करके चार अंक हासिल करने होंगे। अगर ये टीम दो मैच जीतने में कामयाब होती है तो Asia cup 2023 के फाइनल में ऑफिशियली जगह पक्की कर लेगी और इस टीम के फाइनल में पहुंचने के चांसेस लगभग 70 से 80 परसेंट नजर आ रहे हैं।
तो दोस्तों ये रहा Asia cup 2023 के फाइनल में जाने का पूरा सिनेरियो। तो आपको क्या लगता है बांग्लादेश के साथ कौन सी और दूसरी टीम रहेगी जो Asia cup 2023 से बाहर हो जाएगी? क्या इंडिया बनाम पाकिस्तान के बीच Asia cup 2023 का मुकाबला खेला जाएगा या फिर किसी और दूसरे टीम के बीच? कमेंट करके ज़रूर बताएं। तो दोस्तों इस वीडियो में बस इतना ही। अगर आपको वीडियो पसंद आई हो वीडियो को लाइक कर देना, चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन दबा देना। Thank you so much guys for watching this video.